बॉलीवुड में हीरोइनों का करियर ऐसा है जैसे सर्दियों में गर्म होते ही गीजर ठंडा हो जाता है। कई हसीनाएं आई, धमाका किया और फिर जाने कहाँ गुम हो गई। बॉलीवुड में आने से पहले तो एक्ट्रेस के पर्स में हमेशा मेकअप के साथ करियर प्लान की एक फाइल भी होती है। शुरुआत में ऐसी मस्त एक्टिंग करती है मानो बॉलीवुड का बापू इन्हें ही कहा जाएगा। आज हम उन्हीं गुमशुदा हसीनाओं की बात करेंगे जिनका पता बॉलीवुड की पॉपुलैरिटी की गली में कभी था, पर अब गुमशुदा की तलाश में एक पोस्टर तक नहीं लगा। गोस्वामी भाई जहर में अपनी खूबसूरती का ऐसा जहर फैलाया कि सीधे मोहित सूरी की दिल तक पहुंच गई, लेकिन शादी के बाद लगता है पूरा जहर ही पी गई, क्योंकि उसके बाद तो वो कभी स्क्रीन पर दिखी ही नहीं। लगता है उन्होंने फिल्मों से रिश्ता खत्म कर डायरेक्ट शादी से ही सेटिंग कर ली। आयशा टाकिया जब सलमान भाई की फिल्म वांटेड में आयशा टाकिया ने एंट्री मारी तो लगा अब ये इंडस्ट्री में धूम मचा देगी, लेकिन रियलिटी में जैसे उनकी पर्सनल लाइफ में ही वांटेड का पोस्टर लग गया हो। भाई अब ये खुद किसी काम के वांटेड पोस्टर की तरह इंडस्ट्री में लटकी है। किम शर्मा मोहब्बतें से डेब्यू करते ही ऐसा लगा जैसे इंडस्ट्री में मोहब्बतों का तूफान आ जाएगा, पर अब किम शर्मा के लिए बॉलीवुड मोहब्बतें की जगह जैसे किसी पुराने बॉयफ्रेंड की यादें बन गया हो। कुछ पल के लिए आया और फिर चला गया। मिनीषा लांबा रणबीर के साथ जोड़ी बनी, पर अब लगता है इनका करियर ऐसे गायब हो गया जैसे वो कहावत है ना कि गधे के सर से जैसे सींग ही गायब हो गया। आजकल वो खुद स्ट्रगल करने वालों की लिस्ट में शामिल हो गई है। अनुष्का शर्मा कभी विराट के मैच से ज़्यादा हिट देने वाली अनुष्का शर्मा अब किसी फिल्म में नजर नहीं आती। लगता है उन्होंने फिल्म की जगह विराट के विकेट की परवाह करना शुरू कर दिया है। सेलिना जेटली नो एंट्री में धूम मचाने वाली सेलिना जेटली के लिए इंडस्ट्री के दरवाजे ही नो एंट्री मोड में लग गए हैं। उन्हें देखे भी अब सालों हो गए हैं। ग्रेसी सिंह भाई जब आमिर खान की फिल्म लगान में और मुन्ना भाई एमबीबीएस में नजर आई तो लगा ये लंबी रेस की घोड़ी है, पर अब घोड़ी गायब, सवार भी गायब है। लगता है लगान के बाद वो खुद किसी लगान में फंस गई हो। रिमी सेन भाई ये तो हर हीरो के साथ काम कर चुकी है, पर अब ये खुद को ढूंढने में लगी है।
आजकल तो लगता है उन्होंने भी गुमनाम ज़िंदगी का सेम नाम रख लिया है। तो ये थी हमारी बॉलीवुड की वो हसीनाएँ जिनके लिए स्क्रीन अब धुंधली याद बनकर रह गई है। बस एक सलाह है, अगर कहीं आपको एक गलती से मिल जाए तो उन्हें बता दीजिए, आप अब भी हमारे दिल में हैं।